कांग्रेस सांसद धीरज साहू और उनके करीबियों के तीन राज्यों झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के 10 ठिकानों से आयकर विभाग को शनिवार तक 300 करोड़ से अधिक की राशि कैश में मिल चुकी है। टैक्स चोरी के मामले में इनके घर, ऑफिस और फैक्ट्री पर बुधवार 6 दिसंबर को छापेमारी की गई। वहीं धीरज झारखंड से राज्यसभा सांसद हैं। बता दें कि छापेमारी शुरू होने के तीन दिन तक ये अब तक की राशि मिली है और ये है 300 करोड़ की राशि। बता दें कि इस 300 करोड़ कैश को गिनती करने के लिए छः बड़ी और छः छोटी मशीनें लगानी पड़ी। बता दें कि छः बड़ी और छः छोटी मशीनों से जब्त रुपयों की गिनती हुई और तब जाकर अब तक का आंकड़ा 300 करोड़ तक पहुंचा है। आयकर विभाग के महानिदेशक संजय बहादुर ने दिल्ली जाने के दौरान भुवनेश्वर एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि कैश की मात्रा इतनी अधिक है कि अभी गिनती में दो दिन और लगेंगे, जिसके बाद आधिकारिक रूप से इस पर जानकारी दी जा सकेगी। वहीं बता दें कि आयकर विभाग ने बुधवार 6 दिसंबर को छापेमारी शुरू की थी। 7 दिसंबर तक शराब बनाने वाली company Baldev Sahu and group of companies के सतपुरा कार्यालय में नोटों से भरी 30 अलमारी मिली थी। इनमें से 9 में 500, 200 और 100 रुपए के नोट के बंडल जब्त किए गए। नोटों से भर कर कई बैग रखे गए थे। हालांकि इनमें कितना कैश था इसकी जानकारी आईटी टीम ने नहीं दी है। अभी लॉकरों को खोला गया। वहीं 250 करोड़ का कैश जहां पहले मिला तो वहीं इसके बाद ये गिनती 300 करोड़ तक पहुंच गई। बता दें कि उड़ीसा उड़ीसा में Bauddh distilleries private limited company और इससे जुड़े परिसरों में छापेमारी हुई तो वहीं Baldev Sahu and group of companies के ठिकानों पर छापेमारी की गई। बौद्ध डिस्टिलरी के भुवनेश्वर स्थित कॉरपोरेट कार्यालय और अधिकारियों के घर पर छापेमारी हुई। रांची के रेडियम रोड में सुशीला निकेतन आवास, लोहरदगा स्थित सांसद धीरज साहू का आवास, तो वहीं बोलांगीर के सुदापाड़ा में और टिटलागढ़ में दो शराब व्यापारियों के आवास पर छापेमारी की गई। वहीं लंबे समय से अलमारी में रखे होने के कारण नोटों में नमी आ गई है, जिसकी वजह से नोट एक दूसरे से चिपक गए हैं और नोट गिनने के दौरान अब तक चार मशीनें खराब हो चुकी हैं। बता दें कि इस कारण गिनती में देरी हो गई। अब भुवनेश्वर से जब बड़ी मशीन मंगवाई गई तब जाकर के गिनती फिर से शुरू हुई और फिर ये आंकड़ा पता चल पाया।
वहीं आपको बता दें कि Baldev Sahu sons and group की उड़ीसा में 250 से अधिक शराब की दुकानें हैं। आयकर की छापेमारी के बाद बोलांगीर जिले के 42 दुकानों में कर्मचारी दुकानें बंद कर भाग गए हैं। वहीं गिरफ्तारी और पूछताछ के डर से ये सभी भागे हुए हैं। आयकर विभाग के महानिदेशक संजय बहादुर नोटों की जब्ती और गिनती सहित पूरे अभियान पर नजर रखे रहे हैं। इस सिलसिले में अब तक किसी भी की भी गिरफ्तारी नहीं की गई है। वहीं शराब का कारोबार करने वाली कंपनी की ओर से अभी तक छापे को लेकर कोई प्रतिक्रिया भी नहीं दी गई है। चलिए अब आपको ऐसे में इस बारे में डिटेल से हम दूसरे खबर में ज़रूर बताएंगे कि आखिर धीरज साहू कौन हैं और कहां से इनके पास इतने पैसे आए हैं। Bureau report, news PR live, Patna.